नमस्कार विद्यारतियों पेपर थर्ड के अंदरगत हमें यूनिट थर्ड डिस्कस कर रहे थे उसमें आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं उस टॉपिक का नाम है बच्चों पत्तियों में प्रकास सेंसलेशन की प्रिक्रिया को चारू और अधिक दक्ष रूप में संपन्न करने के लिए विशिष्ट पादपों में जैसे कि ग्रेमिनी है ग्रेमिनी कुल जो है उसके सदसे जो है उनकी पादपों की जो पर्ण है उनमें क्या विशेष्टाएं पाय जाती है उनकी एनडाबमी होती है उस एनडाबमी में ऐसा क्या हुआ विशिष होता है जिसके वज़ए से जो ग्रेमीनिकुल सदfires से से नकास अंसरे शब्लेशन सब्सक्राइदि बहतर दक्षता को प्रदश्चित करते हैं ग्रैमिनी आपको याद है कि ग्रैमिनी कुल जो है वो एक वीज पत्री पादपों के अंतरगत आता है तो हम यह कह सकते हैं कि जो एक वीज पत्री पादप है उनकी जो पत्तियां होती है वो द्वी वीज पत्री पादप है उनकी पत्तियों के सापेक्ष प्रकास अंसलेशन करने के लिए अधिक दक्षता प्रकट करती है अथार कहने का मतलब यह है कि एक बीच पत्री पादपों में प्रकास अंसलेशन अधिक दक्षता से होता है बनस्पत दिवी बीच पत्री पादपों की पत्तियों में तो यह जो प्रकास संस्लेशन में दख्षता में जो भिन्दता है प्रकास संस्लेशन की जो दख्षता है अलग-अलग पादपों में जो है द्रीवीज पत्री और एक पत्री पादपों में क्यों पाई जाती है इसका मतलब यह है कि एक पत्री पादप है उसकी पर्ण में जो उसमें विशीव प्रकार की कोई सरचना पाए जा रही है उसकी mechanism जो है फोटो सेस्दस करने की वो कुछ अलग है ठीक है तो वो mechanism क्या है क्या विशी सरचना है उसमें पाए जाती है ठीक है तो उसका आध्यन हम करेंगे ठीक है बच्चों तो स्तार्ट करते हैं हम स्क्रीन शेयर किये वेन आपके लिए स्टार्ट करते हैं पर्ण में प्रकास संस्लेशन सम्मधी विशेशता है बच्चों एक बात मैं यहां पर स्पर्ष्ट कर देना चाहता हूँ कि जिन विध्यारतियों को लगता है कि मैं थोड़ा धीरे बोल रहा हूँ तो वो जो है वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड 1.25 या 1.50 करके जो है उसको उसकी स्पीड को जो है तीज कर सकते हैं मैं देरे-देर इसलिए बोल रहा हूँ ताकि जो है आसारी जो सब बच्चों को समझ में आ जाए इसके लब अगर आपको जो स्लाइट्स वगरा है उनको देखने में कुछ इशु हो रहा है तो यूट्यूब पर जाकर यूट्यूब में सेटिंग्स में जाकर आप अपनी जो है वीडियो को उसको चेंज कर सकते हैं इसको 480 पर कर लिजेगा ठीक है तो आपको दिखेंगे स्टार्ट करते हैं तो पंड में प्रकास संस्लेशन समधी विशेषता है बहुत शुटा टॉपिक है लेकिन इंपोर्टेंट है पंड में जो पर्ण का प्रमुक कारे होता है वो प्रकास संस्लेशी वर्णकों की पर्ण है प्रकास संस्लेशन की प्रिक्रिया दर्शाती है और आशान शब्दों में हम कहें पतियां स्वयम और अपने पादप के जो अन्य भागे उनके लिए बोचन करमान करती है आसान शब्दों में अब देखिए जो पर्ण होती है उसकी सरशना हमने देखी थी के बंडल वेस्कुलर बंडल वगरा पाजाते हैं तो आपने पड़ा अब देखिए इसमें जो मीजोफिल्स पर्ण है उसमें मीजोफिल्स हो रही है पाई जा रही है हरितलवक पाई जा रहे है ठीक अब जब यह कोशिकाएं यानि मीजोफिल्स हरितलवक की सहायता से प्रकाशिक अबिक्रिया संपन्न करते हुए कारवंड या एक्सवाइट का अब चैन करती है यह सामानित है सीथी चक्र द्वारा या कैल्विन चक्र द्वारा संपन्न होता है यह सीथी प्लांट्स कहलाते हैं मीजोफिल्स शेल्स ठीक है कोशिकाएं है कोशिकाओं के अंदर हरितलवक होगा अगर मीजोफिल्स शेल्स उनमें पाया जाने वाले हरितलवक की सहायता से प्रकाशिक अबिक्रिया संपन्न करते हुए कार्वन डायकसाइट का अब चैन करती है उसका स्थरी करन करती है तो जो यह है प्रक्रिया है उसको हम बोलते है C3 चक्र ठीक है या Kelvin चक्र और ऐसे पादप जिनमें की ये C3 चक्र पाजाता है वो पहिलाते हैं C3 plants ठीक है ये जो plants होते हैं बच्चों C3 plants सामाने दर दूवीवीश पत्री होते हैं जो एक वीच पत्री पादप होते हैं, उनको हम C4 plants कहते हैं, तो एक वीच पत्री पादपों में कि जो carbon dioxide का स्थिरी करण है और glucose का निर्मान है, वो किस प्रक्रिया के द्वारा होता है, वो हम देखना चाह रहे हैं, ठीक है, तो कुछ पादपों जैसे ग्रैमिनी कुल के सदस में carbon dioxide का स्थिरी करण उसे सम्मंदत एक विशिष cycle पाए जाता है, जिसे C4 cycle या hatch and select चक्र कहते हैं, और जिन पादपों में यह C4 cycle पाए जाता है, उसे हम C4 पादप कहते हैं, ठीक है, अब देखिए इसमें, जो C4 पादप होते हैं बच्चों, उनमें विशिष प्रकार की एक anatomy पाए जाती है, आकार की पाए जाती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, cringe anatomy, ठीक है, अब देखिए, यह हमने एक leaf है, उसका section दे रखा है, उपर की तरफ जो है, इसमें बच्चों, एपीडर्मिस है, अपर एपीडर्मिस, नीचे की तरफ लोर एपीडर्मिस, बीच का भाग जो है, मीजोफिल सेल्स का बना हुआ है, और मद्यभाग में वैस्कुलर बंडल है, ठीक है, वैस्कुलर बंडल के चारो ओर एक विशिश प्रकार की सरशना पाए जाती है, जिसको हम बोलेंगे, बंडल शीत कोशिकाएं, ठीक है, देखिए, सबसे बीतर की ओर, केंदर की जो है, वैस्कुलर बंडल पाए जा रहा है, वैस्कुलर बंडल के चारो ओर जो है, वो बंडल शीत कोशिकाएं पाए जा रही है, ठीक है, और बंडल शीत कोशिकाएं के जो चारो ओर है, सकेंद्रिय रूप में कह पाए जा रही है, मीजोफिल सेल्स, ठीक है, कोई बात न पादप होते हैं बच्चों उनमें जो क्लोरोप्लास्ट होता है ना हरितलवक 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 उसमें दिविर्युपता पायाती है दिविर्युपता कैसे पायाती है यह देखिए हैं बंडल शीत कोशिकाओं में भी हरितलवक मिलेगा कोशिक आए हैं मीजोफिल सेल्स है उनमें भी chloroplast में लेगा, वो भी कोशिकाएं हैं, लेकिन जो यह chloroplast होता है, वो अलग-अलग एनड़ाब में दिखाता है अपनी, chloroplast है, बंडल-शित कोशिकाएं में अलग हिस्ते हैं प्रकट करेगा, और मीज़ोफिल सेट्स में अलग कोशिकाएं प्रकट करेगा, ठीक है, अब यह कैसे प्रकट करता है, इसको देखते हैं, बच्चों जो बंडल-शित कोशिकाएं होती है, जो कि समवेन पूर के चार ओर पाय आती है, उसमें आकार में बड़े, बहुत इंपोड़न्ट है यह एक्जाम है, हमिशा पूसते हैं, आकार में बड़े, सू विक्सित, स्ट्रोमा युक्त, तथा अल्प विक्सित, ग्रेना युक्त, हरितलवक पाये जाते हैं, ध्यान दीजेगा, बंडल-शित कोशिकाएं में पाये जाने वाले, जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं, आकार में बड़े होते हैं, संख्या में कम होंगे, अल्प विक्सित, ग्रेना युक्त, और सू विक्सित, स्ट्रोमा युक्त पाये जाते हैं, ध्यान दीजेगा, ठीक, जबकी, इसको हम बाते पढ़ेंगे, जबकी जो मिजोफिल सेल्स हैं बच्चों, उसमें पाये जाने वाले जो क्लोरोप्लास्ट हैं, वो आकार में संख्या में अधिक, सू विक्सित, ग्रेना युक्त, तथा अल्प विक्सित, स्ट्रोमा युक्त पाये जाते हैं, तो हो गई ये, डायमॉर्फिक कंडिशन, बंडलशित कोशिकाओं में अलग प्रकार के क्लोरोप्लास्ट मिल रहे हैं, और मीजोफिल सेल्स में अलग प्र में जो CO2 ग्राही होता है, रूबिस्को और RUDP होते हैं, ठीक है, रूबिस्को और RUDP के दवारा, जो है, CO2 का फिक्सिशन होता है, और ग्लुकोस का निर्मान होता है, ये है सीथी चक्र हो गया, अब जो मीजोफिल सेल्स हैं बच्चों, उसमें CO2 ग्राही होता है, PEP और PEP Carboxylase Phosphoenol Pyrovate है ना और Phosphoenol Pyrovate Carboxylase इनमें होगा C3 चक्र कहने का मत्तब यह बच्चों ध्यान दीजेगा Bundle Sheet कोशिकाओं में पाया जाएगा यह अंदर है Bundle Sheet इसमें पाया जाएगा C3 और जो Mesophyll Cells है उनमें पाया जाएगा C4 cycle अब इसमें ध्यान दीजेगा कि पत्ती में एक बार में ही दो-दो जगे जो है Carbon का CO2 का स्थिकरन या fixation होता है अब ध्यान दीजेगा जो दूइबीच पत्तरी पादपों होते हैं बच्चों उसमें एक बार में केबल एक ही carbon dioxide का स्थिकरन होगा लेकिन जो C4 plants होते हैं उसमें दो-दो बार एक तो C3 cycle के माध्यम से और एक बार एक C4 cycle के माध्यम से carbon dioxide का स्थिकरन पाये जाता है तो इस पश्ट है जितनी ज़्यादा carbon dioxide का अपचैन होगा और glucose का अनर्माण होगा तो हम यह मानेंगे कि जो है प्रकास translation की दक्षता है वो उसमें ज्यादा है ठीक है तो इसलिए हम कहते हैं कि C4 plants होते हैं उसमें प्रकास translation की दक्षता C3 plants की बजाए अधिक होती है बच्चों समझ में आ गया यह इस वीडियो को आप दुबारा देखिएगा तब आपको और ढंक से clear होगा यह exam में कहीं बार जो इस slide बता रहा हूं मैं आपसे आपको जो शेयर कर रखी है कम से कम भी दस प्रकार के प्रशन आसानी से objective आपकेस से बनते हैं और आपकी जो विश्विदाले परिशाएं उसमें भी confirm है 100% है कि इसका प्रशन किसी ना किसी रूप में आपसे ज़िए जाएगा ठीक बच्चो अब लास देखिए इस प्रकार यह सीफोर पादप अधिक दर्श होते हैं हमने पढ़ लिया समझ लिया इसी प्रकार मासल मुरुद्वित पादपों में भी रात्रिय सक्रिय रंद्र पायाते हैं इनमें प्रैसुलेसियन अमल उपाप्चे जंपन होता है ठीक है कोई मैतपूर नहीं है यह इस अंदर में मैतपूर नहीं है यह हम बेस से फाइंडर में इसको विस्तार से पढ़ेंगे ठीक है बच्चो तो दिन्यवाद आपकी कोई भी क्वेरी हो ठीक है कोई टॉपिक समझ में नहीं आ रहा हो तो आप इस मोबाइल नंबर है मेरा यह मोबाइल नंबर है इस पर आप वाट्सप या मैंस कर सकते हैं और यह मेरी मेल आइडिय है इसमें आप मेरे को मेल कर सकते हैं कोई भी समझ्या हो तो उसका मै समाथान करने का प्रयास करूगा ठीक है बच्चो तो ये क्रेंज प्रकार की एनाटोमी पाई जाती है सिर्फोर प्लांट्स में हरितलवक में द्विरुपता के रूप में पाई जाती है तो जन प्लांट्स में हरितलवक में द्विरुपता पाई जाती है हम बात करते हैं क्रेमेनिकुल के सदस्यों में एक विजपत्री पादपों में ठीक है तो क्रेंज प्रकार की जो एनडोमी पाई जा रही है उसकी सहाथा से हमने यह देखा इस लेक्चर के दुआरा कि प्रकार संस्रेशन की दक्षता है उसमें व्रत्ती होती है ठीक है के लिए देखने के लिए हैं क्यों देखने के लिए देखना वागा लिए आप